नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Star Selection में स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 28 दिसंबर से 31 जनवरी तक जितने भी क्वेश्चन हुए हैं वो सभी इस मैंने वीडियोस में अपलोड किए हैं। ये दो वीडियोस में आपको मिल जाएंगे, जिसमें जीएस के पूरे जितने भी वीडियो, जितने भी क्वेश्चन अभी तक हुए हैं उसके दो वीडियोस में पूरा कंप्लीट कर दूंगा कर दूंगा। उसके बाद मैथ और रीजनिंग का एक एक वीडियो, लगभग चार वीडियो में जितने भी 28 दिसंबर से 31 जनवरी तक जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो चार वीडियोस में अपलोड हो जाएंगे। तो जो फरवरी के एग्ज़ाम हुए हैं वो फरवरी के एंडिंग मार्च के एक दो मार्च तक आपको उसके भी क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उससे पहले मैं बता दूं आप आपको कि आपको आज पता है कि आज 25 फरवरी है और आज वीडियो आज पे क्या करना है, आपको ट्विटर पर ट्रेंड कराना है। क्या modi rojgar do, इस पर बेरोज़गारी पर एक ट्रेंड चल रहा है तो उस पर भी आपको ट्विटर पर भी आपको ट्रेंड कराना है, ट्विटर भी ट्विटर पर भी आपको ट्वीट करना है। और अभी तक आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे हर कैटेगरी के, चाहे बायोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, जियोलॉजी हो, किसी से भी आप रिलेटेड कहेंगे तो उसी से रिलेटेड मैं वीडियोस बना दूंगा। तो पहला क्वेश्चन है कि येन की मुद्रा, येन की जो मुद्रा है ये येन मुद्रा कहाँ की है? आपसे ये पूछा येन मुद्रा ये कहाँ की है, तो येन मुद्रा जो है ये जापान की है। अब कुछ मुद्राएं मुद्राएं हैं तो उसके बारे में आप देख लीजिए, जैसे कि है संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है, तो संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा जो है वो दिरहम, अमेरिका की डॉलर, उरुग्वे की पीसो और उज्बेकिस्तान की सोम है। अगला क्वेश्चन है कि गोल गुंबद, जो गोल गुंबद है वो कहाँ पर स्थित है? आपसे पूछा है कि गोल गुंबद कहाँ पर स्थित है, तो गोल गुंबद जो है वो बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। कहाँ पर? बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। आप देख पा रहे हैं बीजापुर कर्नाटक में गोल गुंबद स्थित है। गोल गुंबद या गोल गुंबद फारसी बीजापुर के सुल्तान जो मोहम्मद आदिल शाह अब्दाली जो है उनका मकबरा है, ये बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि राजस्थान के राज्यपाल कौन है? तो राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र जो है वो राजस्थान के राज्यपाल हैं। इसकी राजधानी है जयपुर और मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। राजस्थान के राज्यपाल जो कौन है? राजस्थान के जो राज्यपाल हैं वो कलराज मिश्र, राजधानी जयपुर और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट कहाँ पर स्थित है? सोलर प्लांट जो है वो सबसे बड़ा विश्व का कहाँ पर स्थित है? ये तमिलनाडु में स्थित है। ये एग्जैक्ट जगह जो है वो कैमुदी नामक जगह है, जो रामनाथपुरम के कैमुदी नामक जगह पर स्थित है। इसकी क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता है 648 मेगावाट। कितनी क्षमता है इसकी? 648 मेगावाट की इसकी क्षमता है। अगला क्वेश्चन है कि भारी जल का सूत्र क्या है? आपसे पूछा कि भारी जल का सूत्र क्या है, तो भारी जल का डी टू ओ क्या सूत्र होता है? डी टी डी टू ओ मतलब ड्यूटेरियम ऑक्साइड भारी जल का सूत्र है। इसका प्रयोग किस में लाया है? इसका प्रयोग जो है वो नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है भारी जल का डी टू ओ ड्यूटेरियम ऑक्साइड का।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि नाभिक के खोजकर्ता कौन है? तो नाभिक के खोजकर्ता कौन है? रदरफोर्ड है। आपको बताना रदरफोर्ड ने और किसकी खोज की है? तो प्रोटॉन की भी जो खोज है वो रदरफोर्ड ने की, प्रोटॉन की भी खोज जो है वो रदरफोर्ड ने की है। तो नाभिक की खोज भी और प्रोटॉन की खोज भी, दोनों की खोज किसने की? रदरफोर्ड ने की है। अगला क्वेश्चन पूछा है कि एनडीए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो एनडीए के जो मुख्यालय है वो खड़कवासला पुणे में स्थित है। एनडीए का मुख्यालय कहाँ है? खड़कवासला पुणे, जो महाराष्ट्र में पड़ता है, एनडीए का मुख्यालय स्थित है। तो एनडीए का जो फुल फॉर्म होता है वो नेशनल डिफेंस एकेडमी, एनडीए का फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय सुरक्षा अकादमी। इसकी स्थापना सात दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना हुई थी। स्टैब्लिश्ड ये सात सात दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? तो बुद्ध की सबसे ऊंची जो प्रतिमा है वो स्प्रिंग टेम्पल है, जिसकी ऊंचाई 128 मीटर है। कौन? स्प्रिंग टेम्पल 128 मीटर बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा है। यह सबसे अब पूछा जा सकता है कि विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है, तो प्रतिमा कौन सी है? तो यह है सरदार वल्लभ भाई पटेल की यह मूर्ति है। इसकी ऊंचाई जो है एक सौ बयासी मीटर ऊंचाई है। यह मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के नाम से जानी जाती है। ये गुजरात के केवड़िया नामक जिले में स्थित है, यह नर्मदा नदी पर। कहाँ पर, किस नदी पर है? यह नर्मदा नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति का वेतन कितना है? ये वेतन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया है। तो उपराष्ट्रपति का जो प्रेजेंट जो प्रेजेंट टाइम में वेतन है वो चार लाख है और राष्ट्रपति का पाँच लाख है और राज्यपाल का जो है साढ़े तीन लाख है और प्रधानमंत्री का दो लाख है। अगला क्वेश्चन है कि द्रव्यमान कैसी राशि? द्रव्यमान एक अदिश राशि है। कैसी? द्रव्यमान एक अदिश राशि है। कुछ अन्य सदिश राशियां हैं जैसे कि विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग, ये सभी कैसी राशियां हैं? ये सभी सदिश राशियां हैं। अगला है कि जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी का 2020 में अध्यक्ष कौन है? तो जी ट्वेंटी का जो अध्यक्ष है वो सऊदी अरब है। कौन? सऊदी अरब जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है। जबकि 2021 में जी ट्वेंटी कहाँ आयोजित होगा? इटली में, 22 में इंडोनेशिया और 23 में भारत में आयोजित किया जाएगा जी ट्वेंटी। ये जी ट्वेंटी क्या है? इसमें 19 देश और यूरोपीय संघ शामिल है, इसी वजह से इसे जी ट्वेंटी कहा जाता है। एक ये ऐसा सम्मेलन, एक ऐसा ही संगठन है जिसका कोई मुख्यालय नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि कार्ल लैंड स्टीनर को नोबेल पुरस्कार कब मिला? जो कार्ल लैंड स्टीनर हैं वो उनको नोबेल पुरस्कार कब मिला? तो उनको कब मिला था? 1930 में। कब? 1930 में इनको पुरस्कार दिया गया। क्यों दिया गया? क्योंकि इन्होंने खोज की थी ब्लड ग्रुप की, ए बी ए बी ओ, इन्होंने चार ब्लड ग्रुप की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि जी एन पी क्या है? जी एन पी के बारे में पूछा तो जी एन पी क्या है? जी एन पी किसी भी देश में एक निश्चित संख्या, अवधि या वित्तीय वर्ष में देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य को जी एन पी राष्ट्रीय उत्पाद या ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, जीएनपी का full form gross national product या जीएनपी कहा जाता है। Hindi भाषा में इसे सकल राष्ट्रीय उत्पाद के नाम से जाना जाता है। जीएनपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट।
अगला क्वेश्चन है कि माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई क्या है? तो माउंट एवरेस्ट की जो नई ऊंचाई वो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स इस प्रकार का उसमें ऑप्शन दिया था। तो माउंट एवरेस्ट कहाँ पड़ता है? ये नेपाल में स्थित है और माउंट एवरेस्ट जो है वो एक हिमालय का हिस्सा है। किसका? हिमालय का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन है कि फिल्म फेयर अवार्ड किसे दिया गया 2020 में? तो 2020 में फिल्म फेयर अवार्ड जो है वो गली बॉय को मिला। किसको? गली बॉय को फिल्म फेयर अवार्ड 2020 में दिया गया। अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन क्या है? लाइकेन जो है वो क्या है? तो लाइकेन जो है वो पॉल्यूशन को इंडिकेट करता है, हमारे पॉल्यूशन को बताता है कि हमारे यहाँ कितना प्रदूषण है, ये लाइकेन मतलब एक बता सकता है। तो लाइकेन किन किन चीज़ों से मिला है? तो लाइकेन जो है वो कवक और शैवाल से मिलकर बना है, फंजाई और फंगल से मिलकर बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि फीफा 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो फीफा फीफा जो है 2022 का आयोजन होगा वो कतर दोहा में होगा, कतर की राजधानी दोहा में होगा 2022 का। अगला क्वेश्चन है कि गुलाम वंश का अंतिम शासक जो था वो कौन था? गुलाम वंश का जो अंतिम शासक वो क्यूमर्स था। कौन? गुलाम वंश का आंशिक अंतिम शासक जो था वो क्यूमर्स था। गुलाम वंश की स्थापना 1206 में कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा की गई थी। इन्हें गुलाम वंश को मालूक वंश या दास वंश के नाम से भी जाना जाता है। मामलूक वंश या दास वंश ये जो है गुलाम वंश का अन्य नाम है। 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी स्थापना की थी। अगला कि मध्य प्रदेश के गवर्नर जो हैं वो कौन है? मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल जो हैं वो मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं और ये उत्तर प्रदेश के भी राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। अगला क्वेश्चन है कि city of city of saffron कौन सा शहर कहलाता है? सिटी ऑफ सैफरॉन के नाम से कौन सा शहर या कौन सा राज्य जाना जाता है? तो ये जम्मू कश्मीर जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पेटीएम के सीईओ कौन है? तो पेटीएम के सीईओ जो है वर्तमान में विजय शेखर संस्थापक हैं और यही प्रेजेंट टाइम में पेटीएम के सीईओ हैं। तो पेटीएम की जो फाउंडर है वो कौन है? फाउंडर मैंने बता दिया, तो ये है विजय शेखर। और इसकी स्थापना जो हुई थी वो स्टैब्लिश्ड हुआ था ये 2010 में स्टैब्लिश्ड हुआ था। कब? 2010 में नोएडा में स्टैब्लिश्ड हुआ था, नोएडा 2010 पेटीएम। अगला क्वेश्चन है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ? तो प्लासी का युद्ध जो है वो सत्रह सौ सत्तावन में युद्ध हुआ। यह प्लासी का युद्ध। कुछ युद्ध और भी हैं जैसे बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, बांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना कि प्लासी का युद्ध किन किन व्यक्तियों के बीच लड़ा गया था। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में आयोजित हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि यूएनडीपी और यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूएनडीपी और यूनिसेफ का जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में स्थापित है। यूएन यूएनडीपी की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में और यूएनडीपी की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ और यूनिसेफ की स्थापना 1946 में हुई थी। अगला है कि नेशनल इनकम कैलकुलेट करने वाले पहले भारतीय कौन थे? जो नेशनल इनकम है उनको पहले कैलकुलेट करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये दादा भाई नौरोजी थे। दादा भाई नौरोजी, इनकी दादा भाई नौरोजी की कुछ बुक्स हैं जैसे कि Drain of Wealth, Poverty and Un-British Rule in India. ये इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत पावरफुल बुक्स हैं जो बहुत एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ब्रह्मांड के अध्ययन को कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। ब्रह्मांड का अध्ययन है जो उसका कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। अगला है कि रक्त का थक्का किस विटामिन के कारण होता है? तो रक्त का थक्का जो है, रक्त का थक्का जमता है ये विटामिन के की वजह से, विटामिन के की वजह से रक्त का थक्का जमता है, क्योंकि यदि रक्त का थक्का नहीं जमेगा तो हम कहीं कट जाएंगे, फट जाएंगे, तो उससे ब्लड निकलता रहेगा और हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचेगा। अगला क्वेश्चन है कि इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो इंडोनेशिया की जो पुरानी राजधानी है वो जकार्ता है, लेकिन अब नई राजधानी आपको बताना है कौन सी हो गई है इंडोनेशिया की राजधानी। अगला क्वेश्चन है कि अमेरिका ओपन विजेता कौन है? तो अमेरिकन ओपन विजेता जो 2020 में मैन में है डोमिनिक थियम और फीमेल मेल में है डोमिनिक थियम और फीमेल में है नाओमी ओसाका जो जापान के रहने वाले हैं। तो यूएस ओपन हो चुका। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि दूरी का मात्रक क्या था? तो ऑप्शन के हिसाब से वहाँ पे दिया हुआ था प्रकाश वर्ष जो विकल्प के विकल्प के आधार पर था, और पार्सेक भी दूरी का मात्रक होता है। ये बहुत बार पूछा जा चुका है कि पार्सेक किसका मात्रक है, तो पार्सेक भी दूरी का मात्रक है। अगला है कि भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो भारत के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन है? सैंतालीसवें क्रम के हैं शरद अरविंद बोबड़े जो है वो सैंतालीसवें क्रम के हैं और इनका कार्यकाल जो है वो पैंसठ वर्ष तक होता है। अगला है कि सैंडल पीक चोटी कहाँ पर स्थित है? जो सैंडल पीक चोटी है ये अंडमान निकोबार द्वीप में स्थित है, उत्तरी अंडमान में स्थित है। यदि एग्जैक्ट पूछा जाएगा तो उत्तरी अंडमान में यह स्थित है। इसकी ऊंचाई जो है वो सात सौ बत्तीस मीटर इसकी ऊंचाई है। सैंडल पीक चोटी अंडमान निकोबार सात सौ बत्तीस मीटर। अगला चंद्रयान से कुछ रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चंद्रयान फर्स्ट जो वो कब लॉन्च हुआ था? तो 22 अक्टूबर 2000 को यह लॉन्च हुआ था। ये लॉन्च व्हीकल था, ये S D S C Sriharikota से इसे लॉन्च किया गया था। जबकि चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया गया? चंद्रयान टू को 22 जुलाई 2019 को इसे लॉन्च किया गया। Chandrayaan two will be launched 22 जुलाई 2019। और इसका जो किस व्हीकल से लॉन्च किया था? G S L V M M K third, G S L V M K third से इसे लॉन्च किया गया था। अगला कि निर्वाचन आयोग भारतीय संविधान में किस भाग में है? भारतीय जो निर्वाचन आयोग है वो भारत के किस भाग में स्थित है, संविधान के किस भाग में स्थित है? तो ये भाग पंद्रह में स्थित है। भारतीय चुनाव आयोग की जो स्थापना हुई थी वो 25 जनवरी 1950 को हुई थी। जबकि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की जो नियुक्ति है वो भारत के राष्ट्रपति करते हैं। वर्तमान में जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो कौन है? सुनील अरोड़ा जी हैं।
अगला क्वेश्चन है कि जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो जैव विविधता जो दिवस है वो 22 मई को मनाया जाता है, जबकि पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को और राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को और विश्व ओजोन दिवस ये 16 सितंबर को मनाया जाता है। अगला कि भारत में कुल कितने स्थान जो है रामसर साइट हैं? तो भारत में कुल वर्तमान में इकतालीस twenty four eighty one Ramsar site हैं और ईरान ईरान के रामसर से संधि हुई थी 1971 में। अगला पूछा कि अगला पूछा था क्वेश्चन कि राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो राजतरंगिणी के जो लेखक है वो कल्हण है। इन्होंने इस कल्हण बुक में जो है वो कश्मीर के इतिहास के बारे में लिखा है। राजतरंगिणी के लेखक कल्हण, इन्होंने कश्मीर को जो इतिहास है इसी में जिक्र किया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि किसी वस्तु का चंद्रमा पर द्रव्यमान और भार कितना होगा? भार पृथ्वी से भार का जो होता है वो एक बटे छः व द्रव्यमान का कोई बदलाव नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है कि central pollution control board C P C M central control sorry central pollution central control board की स्थापना कब हुई थी, इसका गठन कब हुआ? तो नाइनटीन सेवेंटी नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसका गठन हुआ था, उन्नीस सौ चौहत्तर में। अगला क्वेश्चन है कि डीआरडीओ के प्रमुख कौन है? तो डीआरडीओ के प्रमुख जो हैं वो जी सतीश रेड्डी जी हैं, डीआरडीओ के प्रमुख। अब डीआरडीओ से कुछ क्वेश्चन बनते हैं, जैसे पूछ दिया जाता है कि डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या है, तो the defence research and development organisation, the defence research development and organisation इसका जो फुल फॉर्म होता है, जबकि इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी। अगला कि गोबी मरुस्थल का विस्तार जो है वो कहाँ से कहाँ तक, तो ये गोबी मरु, गोबी जो मरुस्थल है इसका विस्तार जो है वो मंगोलिया से चीन तक है। कहाँ से? मंगोलिया से चीन तक है। जबकि और कुछ मरुस्थल हैं जैसे सहारा मरुस्थल, सहारा का मरुस्थल का क्षेत्र जो है उत्तरी अफ्रीका में है, जो सिम्पसन गिब्सन ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, गोबी मंगोलिया और चीन के बीच है, कालाहारी बोत्सवाना में है, तकलामन चीन में है, सोरेनसन क्षेत्र अमेरिका मैक्सिको में है, ये थार मरुस्थल जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? तो ज्ञान 2019 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वह अमिताभ घोष को दिया गया था। यह पहली बार अंग्रेजी भाषा में दिया गया था और प्रेजेंट टाइम में जो 22 भाषाओं में यह पुरस्कार दिया जाता था, लेकिन ये 22 भाषाओं से हट के भाषा है, इस इसे भी पुरस्कार पहली बार ऐसा दिया गया अमिताभ घोष ज्ञानपीठ पुरस्कार। जबकि 2020 में किसे दिया गया? तो 2020 में ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो अकीतम अच्युतम नंबूदरी को दिया गया, जो मलयालम कवि हैं। इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 में दिया गया। अगला क्वेश्चन पूछा था कि पूर्वोत्तर का कौन सा राज्य सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है? तो सेवन सिस्टर में वहाँ ऑप्शन दिया था सिक्किम, तो सिक्किम नहीं शामिल। पूर्वोत्तर राज्य का कौन सा राज्य जो सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है? तो सेवन सिस्टर में आते हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। आप नोट कर लीजिए एक बार फिर से, मणि अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, ये सात राज्य हैं जो सेवन सिस्टर के नाम से जाने जाते हैं। अगला पूछा था क्वेश्चन कि भारत में सबसे लंबे तट वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे लंबी जो तटरेखा बनाता है वो गुजरात है, 1600 किलोमीटर। और जबकि सबसे लंबी तटरेखा वाला केंद्र शासित प्रदेश पूछ ले तो ये कौन होता है? अंडमान और निकोबार। अगला क्वेश्चन पूछा था कि सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? जो सबरीमाला मंदिर है ये केरल में स्थित है। यह पंपा नदी के किनारे भगवान अयप्पा नाम अयप्पा नामक मंदिर है। कौन? भगवान अयप्पा नामक मंदिर है, पंपा नदी के किनारे सबरीमाला मंदिर स्थित केरल में स्थित है। अगला पूछा था क्वेश्चन कि लोकसभा में अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा में अधिकतम संख्या जो है वो पाँच सौ बावन हो सकती है। अगला पूछा था कि पदार्थ की मात्रा किससे मापी जाती है? तो पदार्थ की मात्रा जो है वो मोल से मापी जाती है। अगला क्वेश्चन पूछा कि पर्यावरण अधिनियम कब आया? तो पर्यावरण अधिनियम जो है उन्नीस सौ छियासी में आया। अगला क्वेश्चन कि हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन होते हैं? हिमाचल प्रदेश को जो सीएम है वो जयराम ठाकुर, जबकि इसकी राजधानी शिमला है और दूसरी राजधानी इसकी धर्मशाला है। अगला है कि मंगलयान कब प्रक्षेपित हुआ? तो मंगलयान जो है वो 2013 में प्रक्षेपित हुआ था। ये मार्स ऑर्बिटर मिशन था, भारत का पहला प्रथम मंगल अभियान था। कब? 2013 में प्रक्षेपित किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि ध्वनि तरंग की गति किसमें मापी जाती है? तो ध्वनि तरंग की जो गति है वो सबसे ज़्यादा तेज होती है, किसमें होती है? ये ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, जबकि ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग है जो वो निर्वात में नहीं चलती है। अनुदैर्ध्य तरंग और ध्वनि तरंग ये निर्वात में नहीं चलती हैं। अगला क्वेश्चन है कि जैन धर्म के प्रथम प्रवर्तक कौन थे? तो जैन धर्म के जो प्रथम प्रवर्तक वो ऋषभदेव थे। जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थकार वो पार्श्वनाथ थे और महावीर जैन जो है वो चौबीसवें तीर्थकार थे। अगला कि अमर्त्य सेन को कब नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल नोबेल पुरस्कार दिया गया अमर्त्य सेन को। अगला अगला पूछा था कि वर्मी कल्चर जो है वो किससे संबंधित? तो वर्मी कल्चर जो केचुआ पालन से संबंधित है। अगला कि कुंडल कुलम विद्युत परियोजना जो है वो कहाँ पर स्थित है? जो कुंडल कलम परियोजना जो है यह तमिलनाडु में स्थित है। अगला कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने नारा दिया? तो जो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है यह नारा बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था। अगला कि युवा राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी, सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? तो सबसे युवा राष्ट्रपति जो थे वो संजीव रेड्डी थे, चौंसठ वर्ष की उम्र में रिटायर हो गए थे। अगला पूछा था क्वेश्चन कि जो पटचित्र कहाँ के प्रसिद्ध थे? पटचित्र जो थे ये उड़ीसा के फेमस थे। अगला कहीं बड़ा लाचा क्या लिखा हुआ है? या बारह लाचा लिखा हुआ तो यहाँ पे बड़ा लाचा होना चाहिए। बड़ा लाचा दर्रा जो है वो कहाँ पर स्थित है? यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला कि माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? तो माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं वो कौन है? सत्या नडेला जी हैं, जो ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। अगला है क्वेश्चन कि कलारी पट कलारी पट्टू मार्शल आर्ट क्या है? ये कलारी पार्ट जो कलारी मार्शल आर्ट है ये कहाँ का है? ये केरल राज्य का है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि कोविड केयर ऐप्स जो है ये किसने लॉन्च किया? तो कोविड केयर ऐप्स जो है ये अरुणाचल प्रदेश ने लॉन्च किया। अगला पूछा क्वेश्चन कि आलू संधान कहाँ पर है? तो आलू संसाधन जो केंद्र है ये शिमला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन कि खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ पर आयोजित हुए? तो खेलो इंडिया यूथ गेम जो है वो गुवाहाटी में आयोजित किए गए।
अगला क्वेश्चन है कि डांडी कहाँ पर स्थित है? डांडी जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। डांडी जो जगह है ये गुजरात में स्थित है। अगला कि भारत में यूरेनियम का भंडार कहाँ है? तो भारत में यूरेनियम का जो भंडार है वो जादूगोड़ा की खान झारखंड में स्थित है। कहाँ? जादूगोड़ा की खान झारखंड में यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार है। अगला है कि राकसताल झील जो है वो कहाँ पर स्थित है? जो राकसताल झील जो है ये उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड की प्रमुख ताल जो झीलें हैं वो कौन सी हैं? ताल एवं झीलें हैं जैसे भीमताल, नैकुच ताल, नैनीताल, खुरपा ताल, गिरी ताल, झिल झिलमिल ताल जो है, जिनमें लास्ट में ताल आ जाए वो तो समझ लेना सभी उत्तराखंड की, और जिसमें नाग आ जाए वो सभी जम्मू कश्मीर की होती हैं। अगला पूछा था कि पालघाट जो है वो कहाँ पर स्थित है? पालघाट ये केरल को तमिलनाडु तथा कर्नाटक से जोड़ता है। केरल को तमिलनाडु तथा कर्नाटक से कौन जोड़ता है? पालघाट जोड़ता है। अब पालघाट दर्रा जो है पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी का एक बड़ा दर्रा है। अब नीलगिरी पहाड़ियाँ जो है उत्तर एवं अन्ना अन्नामलाई पहाड़ियाँ दक्षिण के बीच में स्थित यह लगभग बत्तीस किलोमीटर स्थित बत्तीस बत्तीस किलोमीटर और चौड़ी केरल राज्य की सीमा बनाता है। जो पालघाट दर्रा से होकर गुजरने वाले राजमार्ग और रेलमार्ग केरल में पालक्काड़ को तमिलनाडु में तथा पोलाची के नाम से जोड़े जाते हैं। जो थाल जो है थालघाट मुंबई में और भोरघाट मुंबई में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि अरब सागर को जाने वाली नदियाँ कौन सी? तो अरब सागर को जो एस्चुरी बनाती हैं वो कौन कौन सी नदियाँ? नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात से, और ताप्ती नदी मध्य प्रदेश गुजरात में, लूनी नदी राज, राजस्थान में, माही नदी राजस्थान में, जबकि साबरमती जो है वो गुजरात, भारत पूछा केरल में स्थित है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि A S C I I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो A S C I I का फुल फॉर्म जो होता है वो American Standard Code for Information in Census इनका फुल फॉर्म होता है, जबकि एच एल एल का फुल फॉर्म होता है हाई लेवल लैंग्वेज। क्या? High level language. अगला पूछा था कि इंटेल के इंटेल जो है ये क्या है? तो इंटेल एक प्रोसेसर है। What is the Intel? तो इंटेल इज़ प्रोसेसर. अगला पूछा था क्वेश्चन कि शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पर स्थित है? जो शेरशाह सूरी का मकबरा है ये सासाराम बिहार में स्थित है। कहाँ पर? सासाराम बिहार में शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है। जबकि नाम फरीद खां, फरीद खां आपने सुना होगा, हुमायूं को 1540 में हराकर उत्तर भारत में सूरी साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? नाम फरीद खान है। जबकि रुपया जारी किसने किया? शेरशाह सूरी ने। ग्रांड ट्रंक रोड की जो निर्माण करता है वो शेरशाह सूरी। जबकि जयदेव किसके दरबार के संबंधित थे? जो जयदेव कवि हैं ये लक्ष् जो लक्ष्मण सेन के दरबार के कवि थे। जयदेव ने गीत गोविंद और रति मंजरी की रचना भी की है।
अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया? पहली बार 1901 कलकत्ता अधिवेशन, दूसरी बार 1924 बेलगांव अधिवेशन है। तो भारत जो महात्मा गांधी जी ने कौन से अधिवेशन में भाग लिया तो ये पूछा जा सकता है। तो पहली बार 1901 में जो कलकत्ता अधिवेशन चल रहा था वहाँ पर इन्होंने भाग लिया, लेकिन दूसरी बार जब 1924 बेलगांव अधिवेशन हो रहा था तो इन, इन्होंने यहाँ पर भाग भी लिया और अध्यक्षता भी की, पहली बार और अंतिम बार। अगला है कि जातक कथा किस धर्म से संबंधित है? तो जातक कथा जो है वो बौद्ध धर्म पाली भाषा से संबंधित है। जातक भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म संबंधी कथाएं होती हैं। अगला है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? तो जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क है ये उत्तराखंड में स्थित है और कॉर्बेट नेशनल पार्क भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। राष्ट्रीय उद्यान है। उद्यान उत्तराखंड के नैनीताल और पौड़ी जिलों में फैला हुआ यह रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, जो उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापित हुआ था। पहले इसका नाम जो है वो हेली नेशनल पार्क था। किसका? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का पहले नाम क्या था? Hailey national park. अगला पूछा था कि central central drug research institute कहाँ पर स्थित है? जो सेंट्रल ड्रग जो ड्रग्स रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये लखनऊ में स्थित है। अगला हुमायूं नामा के लेखक कौन है? तो हुमायूं नामा के जो लेखक हैं वो कौन है? गुलबदन बेगम जो है वो हुमायूं नामा के लेखक हैं। अगला कावेरी जल विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच स्थित है। जो कावेरी जल विवाद है किन किन राज्यों के बीच स्थित है, इस प्रकार से क्वेश्चन थे। तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच स्थित है, जबकि गोदावरी जल विवाद आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र में, जबकि कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, कावेरी नदी केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुदुचेरी और महादायी जल विवाद गोवा, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में। अगला क्वेश्चन है संसदीय संसदीय प्रणाली कहाँ से ली गई है? जो संसदीय प्रणाली है ब्रिटेन से ली गई है, जबकि संसदात्मक व्यवस्था जो है ये भी ब्रिटेन से, और ब्रिटेन से कुछ और लिए हमने, जैसे संसदीय व्यवस्था, मंत्रिमंडल प्रणाली, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, ये सभी हमने ब्रिटिश के ब्रिटेन के संविधान से लिया। जबकि अमेरिका के संविधान से हमने क्या लिया? तो अमेरिका के अमेरिका के संविधान से हमने मूल अधिकार, न्याय पालिका की स्वतंत्रता और उपराष्ट्रपति का पद, ये हमने अमेरिका से लिया है। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया? तो ऑस्ट्रेलिया के हमने समवर्ती सूची ली है। अब अगला पूछा था कि आईपीएल 2020 जो है ये कहाँ पर आयोजित हुआ? तो 2020 का जो आईपीएल है ये कहाँ पर आयोजित हुआ? तो ये मुंबई में आयोजित हुआ था। कहाँ पर? मुंबई में आयोजित हुआ था। और ये कौन से क्रम का था और कहाँ पर आयोजित हुआ ये आपको बताना है। ये जीता कौन था? मुंबई। उसके बाद जीवाणुओं द्वारा होने वाले रोग कौन से जीवाणुओं द्वारा जो हो रोग होता है वो हैजा होता, मियादी बुखार, निमोनिया, तपोनिया या क्षय रोग, प्लेग नामक रोग जो है वो जीवाणुओं की बैक्टीरिया की वजह से हो जाते हैं।
अगला पूछा था कि पादप जगत का उभयचर जो है वो किसे कहा जाता है? तो पादप जगत का जगत का जो उभयचर है वो ब्रायोफाइटा को कहा जाता है। अगला विटामिन द्वारा होने वाले रोग कौन से? तो विटामिन ए की कमी से वृद्धि रुक जाती है, रतौंधी, जीरोथैलेमिया नामक रोग हो जाता है। विटामिन बी की कमी से भूख कम लगती है, वजन घट जाता है, तंत्रिका विकास नहीं होती है और बेरी बेरी नामक रोग जो है वो विटामिन बी की कमी से ही होता है। अगला विटामिन सी की कमी से मसूड़े फूलना, अस्थियों के चारे चारों ओर स्राव, स्कर्वी, विटामिन डी सूखा रोग और क्रिकेट्स, जबकि कमज़ोर दांत हो जाते हैं, दांतों का सड़ना आदि जो है विटामिन डी की कमी से हो जाता है। विटामिन ई की कमी से क्या होता है, जो जनन शक्ति है यह कम हो जाती है और विटामिन के रुधिर का जो स्राव होना, ऐंठन होना, ये हीमोफीलिया सभी ये विटामिन ई की कमी से होता है, विटामिन के की सॉरी विटामिन के की वजह से होता है। अगला है क्वेश्चन कि निकट दृष्टि दोष जो है वो इसे मायोपिया भी कहा जाता है कि दूर की वस्तुएं धुंधली और अस्पष्ट दिखाई देती हैं, जबकि पास की वस्तुएं देखने में कोई परेशानी नहीं होती। मायोपिया की समस्या बहुत बढ़ जाती है तो मोतियाबिंद या ग्लूकोमा होने का बढ़ जो डर है वो बढ़ जाता है। अवतल लेंस का इसमें प्रयोग किया जाता है निकट निकट दृष्टि दोष में, जबकि दूर दृष्टि में अवतल लेंस, इसमें अवतल तो उसमें उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला जीएसटी क्या है, जीएसटी कौन सा कर है, जीएसटी तो जीएसटी का जो कर है ये एक अप्रत्यक्ष कर और जीएसटी तीन प्रकार से होती है, C GST, S GST, I GST. C मतलब सेंट्रल, एस मतलब स्टेट और आई मतलब इंटीग्रेटेड। और यहाँ पे G C G S S C, C G S T और S G S T goods and service tax. इसकी स्थापना सबसे पहले ये कब, इसमें कितने टैक्स है, इसमें पांच प्रकार के टैक्स लिए जाते हैं, जीरो जीरो पाँच बारह अठारह अट्ठाईस और दो हज़ार सत्रह एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से यह लागू हो गया था। अगला है कि बाबर के पिता का नाम क्या था, तो बाबर के पिता का नाम जो था उमर शेख मिर्जा था। क्या उमर शेख मिर्जा बाबर मुगल वंश का संस्थापक था। पंद्रह सौ छत्तीस में इब्राहिम लोदी से लड़े थे और इब्राहिम लोदी से जीत गए थे बाबर। उसके बाद भारत बाबर द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध कौन कौन से, तो बाबर बाबर ने 1526 में पानीपत का युद्ध लड़ा, उसके बाद खानवा का युद्ध 1527 में, चंदेरी का युद्ध 1528 में और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में आयोजित हुआ। अगला क्वेश्चन है कि केरल के मुख्यमंत्री कौन है, तो केरल के जो मुख्यमंत्री है वो पिनरई विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है। अगला कि तेलंगाना तेलंगाना राज तमिल साई कौन है, तो तेलंगाना राज के जो है वो कौन है, तमिल साई सुंदर राजन है। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव और 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य बना, आंध्र प्रदेश से अलग हुआ। अगला है कि जापान प्रधानमंत्री योशिहितो सुगो, जापान के प्रधानमंत्री कौन है? योशिहितो सुगो। जो इसकी राजधानी जापान की वो टोक्यो, मुद्रा इसकी एन है। वो होक्काइडो होन्शू क्यूशू शिकोकू द्वीप जो है वो यहाँ पर स्थित है। यहाँ पे सबसे बड़ा जो द्वीप है वो होन्शू नामक सबसे बड़ा द्वीप है। अगला लाइम वाटर का सूत्र क्या होता है? तो जो लाइम वाटर का जो सूत्र है वो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस होता है, जो चूना पत्थर तथा formula of lime water C A O H का होल ट्वाइस लाइम वाटर। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो इलेक्ट्रॉन की जो खोज है वो रदर, इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन ने, प्रोटॉन की खोज जो है रदरफोर्ड ने, जबकि न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। अगला है कि रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की थी? तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी, जो हमारे शरीर में पाई जाती हैं, छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलकर एक बड़े शरीर का निर्माण होता है। तो इन्होंने मृत कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में, जबकि ल्यूमेन हुक ने सोलह सौ छिहत्तर में जीवित कोशिका की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है कि एटीपी क्या है? तो एटीपी का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। तो एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। क्या? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट जो है वो एटीपी का फुल फॉर्म होता है। यह एक यूनिटो यूनिको यूनिकोसाइड जिसका उपयोग एंजाइम के रूप में किया जाता है। इसकी मुद्रा जो है वो आणविक इकाई है तथा ए जो एडीपी इनेनोसिन जो डिपॉजिट होता है। अगला कि पित्ताशय कहाँ पर बनता है? जो पित्ताशय लीवर यकृत में बनता है, पित्ताशय लीवर में स्टोर हो जाता है और पित्त रस में जमा होता है। अगला कि P M K V Y क्या है? तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो है वो P M K V Y है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। पी जो पी ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना एवं उद्यमिता मंत्रालय की चलाई जाती है। तो इस किससे और भी फैक्ट है वो आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन कि सांसद आदर्श क्या क्या योजना है? जो सांसद आदर्श ग्राम योजना है यह क्या है? तो ये ग्यारह अक्टूबर 2014 को इस योजना का शुभारंभ हुआ था और इस योजना के तहत देश के सभी सांसदों को एक साल के लिए एक गांव को गोद लेकर विकास कार्य करना होगा। इससे बहुत से बुनियादी सुविधाओं के साथ ही खेती, पशुपालन, कुटीर उद्योगों, रोजगारों पर जोर देना होता है। अगला क्वेश्चन है कि कोविड कवच किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो कोविड कवच जो है वो हेल्थ मिनिस्टर हेल्थ इंश्योरेंस द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला स्वराज ही स्वराज की मांग कब की गई थी? तो स्वराज की जो मांग है वो 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में की थी। इसकी अध्यक्षता दादाभाई नौरोजी ने की थी। अगला कि ग्रैंड स्लैम जो है मैन ऑफ इंडिया कौन? दादाभाई नौरोजी। और जो भारतीय राजनीतिक का पितामह किसे कहा जाता है?
ये भी दादा भाई नौरोजी के अठारह सौ अड़सठ में भारतीय चंद्रशेखर चंद दादा भाई नौरोजी ने ही अंग्रेजी द्वारा भारत के जन की निकासी की और सभी भारतीयों को स्पष्ट बनाया। इनकी बुक्स मैं पहले ही बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन है कि अनुच्छेद 108 का प्रयोग किया जाता है लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त बैठक बुलाने के लिए। अध्यक्षता जो है ये कौन करता है? तो अध्यक्षता जो है वो लोकसभा स्पीकर करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि कितनी है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की जो राशि है वो पच्चीस लाख है। इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में की गई थी। शतरंज ग्रैंड मास्टर जो विश्वनाथ आनंद इस प्रकार इस प्रकार को पाने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। उनतीस अगस्त को यह पुरस्कार दिया जाता है। अगला है कि सूर्येश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? सूर्येश्वर मंदिर जो है वो असम में स्थित है, जबकि कामाख्या मंदिर भी असम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि भारत की सबसे लंबी चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी चोटी जो है वो के टू आठ हज़ार आठ सौ आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, जबकि इंडिया की हाईएस्ट पीक जो है वो के टू है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। यदि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी या हिमालय की सबसे ऊंची चोटी भारत में स्थित है तो उसका नाम क्या है? तो उसका नाम जो है वो कंचनजंगा है, जो सिक्किम में स्थित है। इसकी ऊंचाई आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। विश्व पर्यावरण जो विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या थी? तो पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस उन्नीस सौ बहत्तर से यह मनाया जा रहा है। इसका जो थीम थी वो जैव विविधता थी। क्या? जैव विविधता। इसी दिन यूनिसेफ का गठन किया गया था, जिसका मुख्यालय केन्या में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व पृथ्वी दिवस की थीम क्या थी? तो विश्व पृथ्वी दिवस की जो थीम थी वो क्लाइमेट एक्शन था, क्लाइमेट एक्शन। अगला कंप्यूटर रिलेटेड कुछ फुल फॉर्म पूछे गए थे, जैसे W W W world wide web, WiFi जो वायरलेस फैकल्टी, ओ एस का ऑपरेशन सिस्टम, ओ एम आर का ऑप्टिकल मार्क रीडर और kilobyte per second, kilobyte per second, kilobyte. उसके बाद एल सी डी का liquid crystal display, L A N का लोकल एरिया नेटवर्क और एम बी का मेगाबाइट, जबकि एम ए एन का मेट्रोपोलिस एरिया नेटवर्क। अगला कि बल का मात्रक क्या होता है? तो बल का मात्रक जो है वो न्यूटन होता है। यहाँ पे कुछ मात्रक दिए हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ। अगला कि ऊर्जा के नए स्रोत क्या हैं? तो ऊर्जा के जो नए स्रोत हैं वो गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत में लड़ने वाले लड़ने वाले पवन तथा विद्युत ऊर्जा को सौर ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले भूतापीय ऊर्जा को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है। जैसे सार्क का मुख्यालय कहाँ है? इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचास उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। सार्क का मुख्यालय जो है वो काठमांडू नेपाल में स्थित है। यह क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन दक्षिण की स्थापना आठ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को की गई थी। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश कौन कौन से देश हैं? तो इसमें है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, भूटान, अफगानिस्तान इसमें स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा साक्षरता दर जो है वो किस राज्य की? सबसे ज़्यादा साक्षरता दर जो है वो केरल राज्य की है। अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा अगला क्वेश्चन, राज्यसभा की संख्या को राज्यसभा सदस्यों की संख्या 250 है, लोकसभा के सदस्यों की संख्या पाँच सौ बावन है, जबकि विधान विधान सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 है, न्यूनतम संख्या 6 है। विधान परिषद सॉरी विधान सदस्यों की अधिकतम संख्या विधानसभा का एक बटे तीन न्यूनतम होता है, चालीस से कम नहीं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया? तो भारत रत्न को जो सम्मानित पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को नाना साहब देशमुख मरणोपरांत यह पुरस्कार उन्हें भेजा है। उसके बाद है कुछ और फैक्ट बनते हैं, जैसे चंद्र जैसे चंद्रवती को चंद्रवती राजगोपालाचारी उन्नीस सौ चौवन, नेल्सन मंडेला उन्नीस सौ नब्बे, अमर्त्य सेन उन्नीस सौ निन्यानवे अट्ठानवे, ए पी जे अब्दुल कलाम उन्नीस सौ सत्तानवे, लता मंगेशकर लता मंगेशकर दो हज़ार एक। फेसबुक संस्थापक कौन थे? फेसबुक के जो संस्थापक थे वो मार्क जुकर मार्क जुकरबर्ग थे। कौन? फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया, आपसे पूछा जा सकता है रिलायंस के इसके बारे में, ओला के बारे में कौन कौन से सीईओ, मैंने इसका वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, आप जाके देख सकते हैं। अगला पूछा क्वेश्चन कि आंध्र प्रदेश का सांस्कृतिक नृत्य क्या है? तो आंध्र प्रदेश का जो सांस्कृतिक नृत्य है भरतनाट्यम, कथक उत्तर प्रदेश का, कथकली केरल का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, मणिपुरी मणिपुरिया, उड़ीसी उड़ीसा या सत्रिया को असम, ये सात शास्त्रीय नृत्य हैं। अगले वन रिपोर्ट 2019 में वन आच्छादित क्षेत्र कितने हैं? कुल देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के जो हैं वो चौबीस दशमलव पाँच, दो दशमलव एक, दो दशमलव आठ छः और चार चौबीस दशमलव पाँच छः करके इस प्रकार से रेशियो बटा हुआ है। उसके बाद पूछा कि मॉनिटर का अन्य नाम क्या है? तो मॉनिटर का जो अन्य नाम है वो क्या है? तो जल्दी से बताइए। मॉनिटर का अन्य नाम पता नहीं हमें क्या है। C R T C R T cathode ray tube, T F T जो है line transfer liquid crystal display, L C D का जो है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले और एल ई डी का है जो हाई कम्युनिटी डॉग ओज। उसके बाद ओ एल ई डी का जो है ओरिजिनल हाई इमीडिएटली डायोड, ये इसका फुल फॉर्म होता है। उसके बाद पूछा था कि इसरो की स्थापना कब की गई थी? तो इसरो की स्थापना कब की गई थी? इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में। When when was the ISRO established? Fifteen August nineteen nineteen eighty nineteen sixty nine में। इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में पंद्रह अगस्त को इसके इसरो की स्थापना हुई उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसके जो डायरेक्टर वो काली अवैदाब शिवान है। उसके बाद में ये बेंगलोर कर्नाटक में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में। उसके बाद अगला पूछा क्वेश्चन कि कोटि का अध्ययन क्या होता है? तो कोटि का अध्ययन जो है वो बीजिंग से आयरिंग और ट्रांसफेशन ऑफ फिश को क्या कहा जाता है? तो फ्रीकल्चर शैवाल के अध्ययन को कहा जाता है।
अगला कि गोवा के प्रधानमंत्री कौन है? तो गोवा के प्रधानमंत्री कौन है वर्तमान? तो गोवा के प्रधानमंत्री जो वो प्रमोद सावंत, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी जो महाराष्ट्र के भी हैं। अगला इसका पूछा जा सकता है कि तीस को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाना बना दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मंडल खेल 2022 का, का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया जाएगा? राष्ट्रीय मंडल राष्ट्रीय खेल मंडल कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? बर्मिंघम यूके में। अगला कि अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? तो अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं वो जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन है। अगला क्वेश्चन है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने चालू की थी? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है टॉमस टॉमस मुनरो ने इसकी स्थापना की थी। अगला कि जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? जोजिला दर्रा जो है वो जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर को कारगिल तथा लेह से जोड़ता है। जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर कौन कौन से कौन कौन से जल्दी से बताना कौन कौन से दर्रे हैं? तो काराकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा ये जम्मू कश्मीर में, जबकि हिमाचल प्रदेश में बड़ा लाचा, शिपकिला दर्रा, उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रा, सिक्किम में नाथुला दर्रा, अरुणाचल प्रदेश में बोमडिला दर्रा, मणिपुर में तुजू दर्रा, केरल में पालघाट और महाराष्ट्र में थाल पाल घाट। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण अफ्रीका की राजधानी कौन सी है? तो दक्षिण अफ्रीका की तीन राजधानी है, प्रिटोरिया जो है ये कार्यपालिका राजधानी है, उसके बाद न्यायिक न्यायिक जो है वो ब्योमफॉन्टेन है और विधायी जो है वो केन टाउन है। अगला क्वेश्चन है कि ड्रीम इलेवन के सीईओ कौन थे? तो ड्रीम इलेवन के जो सीईओ हैं वो हर्षवर्धन। कौन? ड्रीम इलेवन के जो सीईओ हर्षवर्धन जी हैं। अगला क्वेश्चन है कि सोने का सबसे ज़्यादा उत्पादक जो है सोना, सोने का सबसे ज़्यादा गोल्ड जिसे कहा जाता है, सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो यह कर्नाटक करता है। दूसरे नंबर पर जो है वो आंध्र प्रदेश है, जबकि इसका जो कर्नाटक जो उत्पादन करता है सबसे ज़्यादा है जो ये कोलार, धारवाड़, हसन तथा रामचूर जिलों में यह जरूर निकलता है। भारत में कर्नाटक सोने का सबसे बड़ा उत्पादन राज्य है। अगला क्वेश्चन है कि महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो महावीर के बचपन का नाम जो है वो वर्धमान था। महावीर का महावीर का जन्म वैशाली गुरुग्राम गुरु गुंडलकरम में लगभग बहत्तर वर्ष की आयु में पावापुरी मोक्ष में मिला था। इनमें कुछ फैक्ट बन रहे हैं तो यहाँ से फैक्ट को आप इंक्लूड कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन जो है वो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे उन्नीस सौ पाँच करजन में हुआ था, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच। अगला कि आईबीएम क्या है? तो आईबीएम का जो फुल फॉर्म होता है वो जल्दी से बताइए। तो इंटरनेशनल, इसका आईबीएम का फुल फॉर्म एक बार नोट कर लीजिए, international business machine, international business machine IBM का फुल फॉर्म होता है। इसका जो प्रमुख है सीईओ है वो अमिताभ कृष्णा है और इन दोनों को दिखाई नहीं पड़ता। अगला कि परमाणु का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? जो जो J J Thomson who presented the money of Indian J J Thomson.
अगला क्वेश्चन है कि कामायनी के लेखक कौन है? तो ये तो आप टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं, बराबर रेगुलर पढ़ते आ रहे हैं, तो ये क्वेश्चन तो गलत नहीं होना चाहिए। तो ये कौन सा क्वेश्चन इसका राइट होगा? रा जल्दी से बताइए इसका राइट होगा इसका Kamayani. Kamayani is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन है कि हेनरी पासपोर्ट में किसका किसका प्रथम जो किसका प्रथम स्थान है? जापान। हेनले पासपोर्ट में इसके हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 की जो रिपोर्ट के मुताबिक इस साल भारतीय रिपोर्ट की दो पायदान की गिरावट की गई है। पिछले वर्ष पिछले वर्ष बाईस बयासी के प्रमुख इस चौरासीवें स्थान पर पहुंच गया है। अगला क्वेश्चन है कि मेडिकल का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो मेडिकल का जो नोबेल पुरस्कार है वो 2020 के दो लोगों को दिया गया, जो अमेरिका वैज्ञानिक हार्ले, उसके बाद दूसरे वैज्ञानिक जो है वो जे टाट जे आल्टसन है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि भौतिक का नोबेल पुरस्कार क्या है? तो भौतिक का जो नोबेल पुरस्कार है उसे किसे दिया जाता है? तो 2020 के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार रोजर पेनरोस, रेनहार्ड गेंजेल और एड्रिया को यह पुरस्कार दिया जाता है। रोजर पेनरोस को अल्बर्ट आइंस्टीन के जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में है जो मैथमेटिक्स में होता है। उसके बाद अगला पूछा कि रासायनिक का नोबेल पुरस्कार क्या है? तो रासायनिक का जो नोबेल पुरस्कार किसे किसे दिया गया? तो 2022 कृषि के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार क्या है? तो साहित्य का जो नोबेल पुरस्कार है वो क्या है? तो नेशनल जो नोबेल प्राइज ऑफ लिटरेचर, तो ये एक अमेरिका का पुरानी बुक्स है। अगला है कि कालबेनी कालबेलिया नृत्य कहाँ का है? तो कालबेलिया नृत्य जो है वो राजस्थान का स्थित है। कालबेलिया नृत्य अन्य जो नृत्य है वो घूमर, रजनी, झूला, माहौल, कंबोलिया, छाती छारी सॉरी। अगला है कि एक के बी बराबर क्या होता है? यहाँ पे गलत लिखा हुआ एक हज़ार चौबीस नहीं होगा, एक हज़ार चौबीस किलोबाइट। एक बाइट बराबर जीरो वेवा या एक बाइट बराबर आठ बिट, एक किलोबाइट बराबर एक हज़ार बाइट्स, चौबीस बाइट्स इस प्रकार से इसमें होता है। अगला है कि डी एच सी पी का फुल फॉर्म क्या है? तो डी एच सी पी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? वो है dynamic dynamic host configuration protocol. अगला क्वेश्चन है आपके सामने। अगला क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर किस जंक्शन से संबंधित है? तो ट्रांजिशन जो है वो किस जंक्शन से संबंधित है? तो फर्स्ट जनरेशन छियालीस से उनसठ इस प्रकार से। फिफ्थ प्रेजेंट टाइम में जो उन्नीस सौ अस्सी से चल रही है फिफ्थ जो है वो ट्रांजिस्टर जल्दी से बताइए, तो फिफ्थ नंबर पे है और इसका एक आंसर हो जाएगा। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। अगला ट्रैक वॉल कैसी डिवाइस है? ट्रैक वॉल जो डिवाइस है वो इनपुट डिवाइस है। कुछ इनपुट डिवाइस मैं यहाँ पे देखता हूँ, जैसे keyboard, mouse, scanner, scanner, cameras या ज्योति टिकमर्स या माइक्रोफोन्स, इस प्रकार से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि ए सी टी एच हार्मोन्स का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ए सी टी एच हार्मोन का मुख्यालय पीयूष ग्रंथि से निकलता है और हाइपोथैलेमस इसे कंट्रोल में करता है। अगला कि प्रथम अनुसूची में क्या है? तो प्रथम अनुसूची में संघ एवं राज्य क्षेत्र है। प्रथम अनुसूची संघ एवं राज्य क्षेत्र, जबकि दूसरी अनुसूची भारतीय राज्य उच्च व्यवस्था के। इस प्रकार से यहाँ से पढ़ सकते हैं आप। यहाँ पे पूरे नोट्स मैंने बता दिए, दे दिए हैं। आप ये से इसकी पीडीएफ भी चाहिए तो आप हमें कमेंट करिए, मैं इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा। अगला कि आरआरबीआई की प्रमुख किस एवरेस्ट के तहत हुई है? Twenty under which act RBI. भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधानों के अनुसार एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में इसकी स्थापना हुई। रिजर्व बैंक का केंद्रीय जो कार्यालय वो मुख्य कलकत्ता में स्थापित है किया गया, जिसे उन्नीस इतने से काट दीजिए तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा जल्दी से बताइए, मुंबई में स्थापित किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या होगा जल्दी से बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग बताएंगे इसका कमेंट बॉक्स में जल्दी से। अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में उन्नीस सौ एक अप्रैल को क्या मनाए थे जल्दी से बताइए। एक अप्रैल को क्या मनाते, सात अप्रैल को क्या मनाते, उनतीस अप्रैल को क्या मनाते, ये आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि संविधान सभा के स्थायी स्थायी जो सदस्य हैं वो कौन है? तो स्थायी सदस्य जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, जबकि सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी सदस्य चुना गया, जिन्होंने नौ वर्ष के नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता थी। इसके बारे में राजेंद्र प्रसाद साथी के स्थायी हो गए। अगला क्वेश्चन है कि देश का सबसे पहला बैंक कौन था? देश का सबसे पहला बैंक जो था वो कौन सा था? तो ये कौन सा था? इंपीरियल बैंक, इंपीरियल हिंदुस्तान। एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर के व्यूज आ चुके हैं इसमें प्रेजेंट टाइम में। अगला कि भारत में हाई कोर्ट की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में भारत में हाई कोर्ट की संख्या पच्चीस है। जो नया हाई कोर्ट जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थापित है। अगला कि मनरेगा की शुरुआत कब हुई थी? तो मनरेगा की जो शुरुआत है वो दो हज़ार छः में छः में की गई थी। यह क्यों किया? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम के मनरेगा लागू में एक गारंटी योजना है। इस योजना के तहत वित्तीय वर्ष में दो सौ का प्रयोग किया जाना अनिवार्य है। अगला है कि सामान्य वर्ग को दस परसेंट छूट किस संविधान के तहत तहत मिली है? अगला क्वेश्चन है आपके सामने संविधान एक सौ तीस अधिनियम दो हज़ार उन्नीस को सरकार ने उपराष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की मंजूरी के लिए अभी रखा है। अगला है कि I S P, I S P का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet service provider. क्या? Internet service provider. I अगला पूछा है क्वेश्चन कि सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है? सेकेंडरी मेमोरी जो है वो हार्ड डिवाइस होती है। सॉलिड में क्या होता है? सीडी, डीवीडी वो। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय जीव, राष्ट्रीय जलीय जीव किसे घोषित किया गया? तो राष्ट्रीय जलीय जीव है वो डॉल्फिन को घोषित किया गया। मीठे पानी की डॉल्फिन भारत का सबसे राष्ट्रीय जलीय है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने भारत की एक भारत की एक आर्कटिक पशु है। ये पशु के रूप में 18 मई 2010 को गंगा नदी के डॉल्फिन में अनुसूचित किया गया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने बनता है। अगला क्वेश्चन है कि चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? तो चिल्का झील जो है ये उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पर चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में, उड़ीसा में स्थित है। और डल झील जम्मू कश्मीर, वुलर झील जम्मू कश्मीर और बैकीताल झील जम्मू कश्मीर, मानस मानसबल झील जम्मू कश्मीर और रामसर मंदिर राजस्थान, पिछौला राजस्थान, सांभर राजस्थान, सतताल उत्तराखंड। अगला क्या अशोक के पिता का नाम बिंदुसार था। अशोक के पिता का नाम से पूछा था तो उसका नाम बिंदुसार था, जबकि इनकी माता का नाम रानी धर्मा था। रानी धर्मा इनकी माता का नाम था। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि सी ए डी क्या है? तो सी ए डी जो है वो क्या है? कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन है C A D. I M P S का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet payment service, internet service provide. उसके बाद non volatile memory, RAM, ROM, C D इसमें अलग कौन है? अगला पूछा क्वेश्चन था कि अनुच्छेद 21 का संबंध किससे? तो अनुच्छेद 21 से संबंधित जो आर्टिकल है वो रिलेटेड टू अनुच्छेद 21 द्वारा कानूनी कानूनी द्वारा स्थापित किए गए अनुसार कोई मतलब व्यक्ति इस प्रकार से यहाँ पे फैक्ट दिया, आप पढ़ लेते हैं। उसका जो श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो श्वेत क्रांति का जनक जो है वो दूध दूध उत्पादन के लिए जाना जाता है। उसके बाद श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन का जन्म जो है वो उस दिन हुआ था 1 जुलाई को, उसी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में यह मनाया जाता है। जल्दी से बताइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि हरित क्रांति के हरित क्रांति किससे संबंधित खाद्य उत्पादन से, जो श्वेत क्रांति है दुग्ध दुग्ध उत्पादन से, पीली क्रांति खाद्य तिलहन से, उसका नीली क्रांति मत्स्य पालन से, उसके गुलाबी प्याज झींगा मछली और काली जो है पेट्रोल खनिज से। अगला कि न्यूनतम समर्थन मूल्य का जो एमएसपी है वो न्यूनतम होना चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पे फैक्ट बना था, आप यहाँ से पढ़ लीजिए। उसका सरदार सरदार पटेल डैम जो है वो कहाँ पर स्थित? सरदार पटेल जो डैम है वो सरदार पटेल डैम का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। यह गुजरात में नर्मदा नदी पर स्थित है। जबकि गांधी सागर बांध गांधी सागर बांध डैम जो निर्माण है यह कहाँ पर है? तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है। अगला क्वेश्चन है कि सुकन्या समृद्धि योजना को 22 जनवरी 2022 को कहाँ पर प्रतिपादित किया गया? तो ये 2015 में प्रतिपादित किया गया।
अगला है कि यू आर एल क्या है, तो यू आर एल का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, तो यू आर एल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर। क्या यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर इसका फुल फॉर्म होता है। ये वेब पेज और ईमेल से टाइप में प्रयोग किया जाता है। उसके बाद यूएसए का, यूएसए की झील कौन कौन सी है, तो यूएसए की झील जो है वो सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ह्यूरान झील, एरी झील और ऑन्टेरियो झील जो है ये प्रमुख झीलें हैं। अगला कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो यूनेस्को जब मुख्यालय वो पेरिस फ्रांस में स्थित है और इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला है कि पित्तरस कहाँ से निकलता है, तो पित्तरस जो है वो लीवर से निकलता है और कहाँ पर स्टोर होता है, पित्ताशय में जाके स्टोर हो जाता है। अगला है कि पोख, उसके अगला है कि पोखरगढ़ परीक्षा उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्या नाम दिया गया था, ऑपरेशन शक्ति। तो इसका नाम क्या था, जो ऑपरेशन शक्ति इसका नाम था। जबकि दूसरा प्रक्षेपण जो किया था वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण राजस्थान रेंज में परमाणु बम से ऑपरेशन था 18 मई को। अगला है कि सूचना का अधिकार किस महीने में आया, तो सूचना का अधिकार जो है वो 5 जून को आया, 2005 को सूचना का अधिकार आया। अगला है कि सूचना का आविष्कार अधिनियम दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पाँच संसद में पारित किया, जिसे पंद्रह जन पंद्रह जून 2005 को राष्ट्रपति की अनुमति मिली और अंततः 22 अक्टूबर दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पाँच को यह कानून जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू किया गया। अगला है कि पटना की, पटना किसकी राजधानी, तो पटना जो है वो बिहार की राजधानी है। अगला कि हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है, तो हेमिस नेशनल पार्क जो है वो लद्दाख में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है वो हेमिस नेशनल उद्यान है जो कि जम्मू कश्मीर राज्य के लद्दाख एरिया में स्थित है। यह नेशनल पार्क आठ हज़ार चार सौ चार सौ वर्ग मीटर वर्ग सॉरी वर्ग मीटर में फैला हुआ इतना काम है कि अब कुछ नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि पीएच के बारे में पूछा था, तो पीएच के बारे में जितना भी पूछा मैंने सभी फैक्ट यहाँ पे इंक्लूड कर लिए हैं। जैसे पीएच का मान कितना होता है एग्जैक्ट, तो 8.4 होता है, जबकि यहाँ पे पीएच का मान इस प्रकार से यहाँ पे आप निकाल सकते हैं। तो नींबू का जो होता है पीएच मान वो 2 से 2.5, सिरका का इस प्रकार से, टमाटर का 4.4 से, जिसे काफ़ी का 4.5 से 5.5, उसके लार का होता है 4.5 से 7.5, दूध का 6.4, मानव रक्त का 7.4 और शुद्ध जल का 7 और समुद्री जल का 84। अगला सबसे कम उम्र के उपराष्ट्रपति कौन थे? सबसे उम्र के जो उपराष्ट्रपति थे वो कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। भारत के पहले कम उम्र के राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी। अगला सांची का स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो सांची का स्तूप जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश राज्य के वायु वायुसेन जिले में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि हंसाने वाली गैस कौन सी होती है? तो हंसाने वाली गैस जो है वो नाइट्रेट ऑक्साइड होती है, एन टू लाफिंग गैस के नाम से जाना। नाइट्रेट ऑक्साइड यह तिरंगा और गंधहीन जैसी जिसकी त्रिज्या भारत के अंग्रेज कर गए थे। अगला क्वेश्चन है कि कॉमनवेल्थ गेम जो है 2022 में कहाँ पर आयोजित किया गया? तो 2022 का जो आयोजन है वो कॉमनवेल्थ गेम वो वर्तमान में वर्तमान जो है वहाँ पे वहाँ पे किया जाएगा यहाँ पे शिवम को। उसके बाद अनुच्छेद 112 का संबंध जो है वो किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 112 जो है वो भारतीय बजट से संबंधित है। अगला है कि धन विधेयक किस वस्तु को किस वस्तु से संबंधित नहीं है? तो धन विधेयक जो है वो मनी मनी बिल जो है वो अनुच्छेद 110 के तहत धन विधेयक की परीक्षा दी गई है। अनुच्छेद 109 के तहत धन विधेयक की परीक्षा परीक्षा के लिए जाने वाली संख्या इस प्रकार से आप माइनस करके आप निकाल सकते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना है वो सलामुल्ला खान सलीमुल्लाह खान ने की थी। फर्स्ट नली फर्स्ट सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 ईस्वी को ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना रसीमुल्लाह खान द्वारा की गई थी। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है वो 21 जून को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। अगला है कि बा अगला है कि अगला आपसे पूछा जा चुका है कि कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन कब हुआ? 29 जनवरी 2015 को। When was the. इसके बाद भारतीय राष्ट्रीय उद्यान के पहले अध्यक्ष विमल बनर्जी। कांग्रेस जो अध्यक्ष थे वो कौन से थे जल्दी से बताइए। कांग्रेस का पहला राम, उसके बाद मोदी, उसके बाद दो लोग और थे, इसमें से बताना है कांग्रेस की पहली महिला कौन थी। तो इस प्रकार से यहाँ पे लगभग आधे क्वेश्चन तो अभी नहीं कह सकते हैं, वन बाई थ्री क्वेश्चन हो चुके हैं। तो ये वीडियो मैं अपलोड करता हूँ, इसको ज़्यादा से प्यार मिलेगा तो वो भी वीडियो जल्दी अपलोड हो जाएगा। आप एक नज़र में सभी कुछ पढ़ सकते हैं। तो ये बताना आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर इस प्रकार की यूट्यूब से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलती रहेगी। इसी के साथ दोस्तों जय हिंद, जय भारत।